इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि इनकम टैक्स कैसे लगता है, वो भी Rental Income के ऊपर। जी हाँ, प्लस बजट 2024 के अंदर एक मेजर चेंज आया है जिसकी वजह से रेंट की इनकम के ऊपर आपका टैक्स यहाँ पे इंक्रीज हो सकता है। तो वो इंक्रीमेंट कैसे होने वाला है, कैसे आपको itr फाइलिंग के अंदर Rental Income शो करनी पड़ती है, उसकी कैलकुलेशन कैसे होती है, रेजिडेंशियल वर्सेस कमर्शियल प्रॉपर्टी की Rental Income में आखिर क्या डिफरेंसेस होते हैं, तो ये सारी जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप प्रैक्टिकली जो है अपनी टैक्स प्लानिंग करना चाहते हैं या itr फाइलिंग करना चाहते हैं, हम लोगों ने अपना पूरा डिटेल कोर्स इसके ऊपर लाइव कर रखा है, link in the description box, एक बार प्लीज़ ज़रूर चेकआउट कीजिए। पहले बात करते हैं कि रेंटल जो इनकम होती है उसके ऊपर आखिर इनकम टैक्स कैसे लगता है। तो देखिए, अगर आपकी नॉर्मल एक सिंगल प्रॉपर्टी से Rental Income आ रही होती है तो आप उसको income from the house property के अंदर दिखा सकते हो। चलो मैं आपको सीधा लाइव itr में दिखाता हूँ। जैसे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो, ये मैं IT portal के ऊपर आ चुका हूँ। तो यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, आपका एक हेड होता है income from the house property, उसके अंदर आपको अपनी Rental Income दिखानी पड़ती है। जैसे कि itr 1 फॉर्म है, जैसे कि मैं ग्रॉस टोटल इनकम में चला जाता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं सैलरी के जस्ट बाद में आपको income from the house property का कॉलम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेकंड ऑप्शन मिलता है लेट आउट का, जिसका मतलब ही है कि आपने अपनी प्रॉपर्टी को रेंट पे दिया हुआ है और एक तरह से मतलब let out simply तरीके से किया हुआ है। अब बात करते हैं कि इसकी कैलकुलेशंस कैसे होती है। तो इसकी बड़ी ही सिंपल सी कैलकुलेशन है। सबसे पहले आपका 12 महीने का जो भी आपको रेंट रिसीव होता है वो आपको सिंपली रिपोर्ट करना पड़ता है। मान लो कि आपको 5 लाख रुपए का रेंट मिलता है। इसके अलावा आप जो भी म्युनिसिपल पार्टी को अपने टैक्सेस वगैरह पे करते हैं पूरे साल भर के अंदर, वो यहाँ पे आपको एज ए डिडक्शन यहाँ पे आप क्लेम कर सकते हैं कि मान लो अगर आप 15,000 रुपए का टैक्स यहाँ पे म्युनिसिपल पार्टी को पे कर रहे हैं तो आपकी जो Rental Income है एज पर द यहाँ पे गवर्नमेंट जो एनुअल वैल्यू जो है वो 4,85,000 ली जाएगी, उतना आपको डिडक्शन मिल जाता है। इसके बाद में आप बोलोगे कि मेरी रेंटल प्रॉपर्टी ज़रूर है लेकिन उसके ऊपर मेंटेनेंस का भी भाई खर्चा होता है। तो गवर्नमेंट का यहाँ पे एक स्टैंडर्ड रूल है कि जैसे सैलरी वालों को एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिला करती है, वैसे ही यहाँ पे जिनकी भी नॉर्मल Rental Income होती है उनको भी गवर्नमेंट 30% का स्टैंडर्ड डिडक्शन प्रोवाइड करती है। गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई आपकी जो भी Rental Income है उसमें से 30% डिडक्शन हम लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। वो जो डिडक्शंस होगी वो अल्टीमेटली आप जो भी रिपेयर और मेंटेनेंस करा रहे हो, मतलब उसमें जितने भी आपका प्रॉपर्टी का खर्चा है वो सारा ही यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे इनकम टैक्स में क्या होगा कि यहाँ पे आपका जो टोटल रेंट वैल्यू है उसमें से पहले म्युनिसिपल टैक्सेस यहाँ पे माइनस होंगे और उसमें से 30% की वैल्यू भी यहाँ पे माइनस हो जाएगी। उसके बाद में जो बचता है उसको कंसीडर किया जाता है इनकम टैक्स की कैलकुलेशन के लिए। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो 5 लाख की अगर आपकी Rental Income है तो यहाँ पे 3.39 लाख रुपीस आपका कंसीडर किया जाएगा इनकम टैक्स पर्पस के लिए है। अब अच्छी बात यहाँ पे क्या है कि जो Rental Income होती है आपकी, जो income from the house property के अंदर कंसीडर होती है, वो टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग यहाँ पे काम, काम करती है।
और अभी अगर मैं न्यू टैक्स रिजीम की बात करूं तो अगर आपकी नेट इनकम 7 लाख रुपए या उसके नीचे तो आपको कोई भी जेब से इनकम टैक्स यहाँ पे पे नहीं करना है। अब भाई ये तो बात हो गई नॉर्मल rental income की जिसको आप हाउस प्रॉपर्टी के अंदर दिखा सकते हो। अब कई बार ऐसा होता है कि कई लोगों का पूरा ये अपने आप में एक बिजनेस बन जाता है कि मान लीजिए उनकी मल्टीपल प्रॉपर्टीज है, वहाँ पे मल्टीपल रेंट्स आ रहा है, या लेट सपोज उन्होंने कोई पीजी यहाँ पे बना रखा है, या फिर लेट सपोज किसी और टाइप की उनकी प्रॉपर्टी वहाँ पे कुछ और एक्टिविटी लाइक कोवर्किंग स्पेस चल रहा है, ठीक है। तो इस टाइप की अगर आपकी चीज़ें हैं तो उसको बेसिकली बिजनेस के अंदर यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। और बिजनेस के अंदर अच्छी बात पता है क्या है, वहाँ पे आपका टैक्स आराम से आप बचा सकते हो। मैं उसका सिंपल सा रीजन बताना चाहूंगा। तो बिजनेस के अंदर भाई कैलकुलेशन कैसे होती है, तो जैसे हम लोगों ने पहले देखा कि पहले आपको 12 महीने का अपना रेंट देखना है, तो मान लो आपके मल्टीपल प्रोजेक्ट्स है, आपकी मल्टीपल rental income आ रही है, मान लो 12 लाख रुपए का सालाना रेंट आपको मिलता है। अब यहाँ पे क्या होगा, income from the house property में गवर्नमेंट बोलता है कि 30% का आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे एक्चुअल में आपके प्रॉपर्टी के ऊपर जो भी खर्चा हो रहा है, मान लो आपने एक सिक्योरिटी गार्ड रखा हुआ है, ठीक है, फिर उसके बाद में आपका प्रॉपर्टी टैक्स का भी पेमेंट हो रहा है, इसके अलावा आपका रिपेयर एंड मेंटेनेंस का भी है चीज़ें, तो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें हैं वो सारा का सारा खर्चा आप यहाँ पे माइनस कर सकते हो। यानी अगर आपकी 12 लाख की rental income है, 9 लाख रुपए के अगर आप खर्चे दिखाते हो तो अल्टीमेटली आपका जो प्रॉफिट बनता है अपनी rental income के ऊपर वो सिर्फ 3 लाख रुपए का बनता है। जी हाँ, और ये भी स्लैब रेट के अकॉर्डिंग चार्ज होता है। तो अगर आपकी स्लैब रेट जो है अगर यहाँ पे 7 लाख के नीचे न्यू टैक्स रिजीम के अंदर, तो अल्टीमेटली इसके ऊपर भी आपको कोई टैक्स पे नहीं करना है। लेकिन अब बजट 2024 से इसके अंदर यहाँ पे एक मेजर चेंज आने वाला है। ये चेंजेस ये है, पहले लोग क्या करते थे, अगर लेट सपोज उनका बिजनेस की इनकम है या लेट सपोज उनकी एक रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है लेकिन वहाँ पे एक्टिविटी जो है वो कमर्शियल होती है, तो वो अपनी इनकम को जो है बिजनेस के अंदर कंसिडर करते थे। और जैसे मैंने बताया कि बिजनेस के अंदर आप जो है सारे एक्चुअल में खर्चे ले सकते हो instead of the 30% standard deduction, तो यहाँ पे आपको कम टैक्स पे करना पड़ता है। लेकिन बजट के अंदर यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई कर दिया, इन्होंने एक नया अमेंडमेंट का ला दिया है जिसके अंदर बताया गया है कि अगर आपकी प्रॉपर्टी रेजिडेंशियल है तो उसको आप कभी भी जो है बिजनेस एंड प्रोफेशन हेड के अंदर कंसिडर नहीं कर पाओगे। हमेशा आपको उसके अंदर जो टैक्स की कैलकुलेशन है वो केवल हाउस प्रॉपर्टी की हम लोगों ने जिस तरह से की, जहाँ पे केवल आपको 30% का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है, केवल आप वैसे ही कैलकुलेशन यहाँ पे कर पाओगे। वरना लोग पहले क्या करते थे, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी पे भी अपनी rental income अगर उनकी अच्छी खासी आती थी तो वहाँ पे 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन की जगह बहुत सारे यहाँ पे खर्चे दिखाते थे और अपना नेट प्रॉफिट यहाँ पे कम कर लेते थे। लेकिन अब ये चीज़ भाई पॉसिबल नहीं है। तो यानी अगर आपकी प्रॉपर्टी कमर्शियल है तो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो बिजनेस की तरह ही काउंट होगी, वहाँ पे आप एक्चुअल खर्चे दिखाओ, अपना नेट प्रॉफिट दिखाओ। लेकिन अगर आपकी प्रॉपर्टी रेजिडेंशियल है तो अब इसकी रेंटल की कैलकुलेशन केवल आप हाउस प्रॉपर्टी के अंदर कर सकते हो, बिजनेस एंड प्रोफेशन में नहीं लेके जा सकते। इसके अलावा अगर आपकी प्रॉपर्टी भी यहाँ पे रेजिडेंशियल है लेकिन एक्टिविटी भाई कमर्शियल हो रही है तो स्टिल जो है यहाँ पे आपको हाउस प्रॉपर्टी के अंदर ही दिखाना पड़ेगा।
आप बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर नहीं लेके जा सकते। तो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के ऊपर ये एक बजट 2024 के अंदर अमेंडमेंट आया है, जिसकी वजह से अब आपको यहाँ पे ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ सकता है। पहले जो लोग जो है यहाँ पे बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर अपनी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के इनकम को दिखा रहे थे। तो गाइस अब आप लोगों को पूरा ढंग से समझ में आ गया होगा कि हमारे इंडिया के अंदर जो rental income आपको रिसीव होती है उसके ऊपर स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना आपको मिलता है income from the house property के अंदर, और कमर्शियल प्रॉपर्टी को बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर किस तरह से यहाँ पे ट्रीट किया जाता है। So guys hope you like this video. बाकी अगर आप लोग हमसे टैक्स फाइलिंग कराना चाहते हैं या फिर टैक्स प्लानिंग भी सीखना चाहते हैं, लिंक इन the description box. आप लोग के जो भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.